आशा करते हैं आप और आपके परिवार वाले अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। मित्रों, मनुष्य के जीवन में खुशियाँ आती जाती रहती हैं। मनुष्य को कभी बहुत सारी खुशियों की प्राप्ति होती है तो कभी कई प्रकार की मुसीबतों, कई प्रकार की समस्याओं, कई प्रकार के कष्टों का सामना भी जीवन में करना पड़ता है। और ये सारे के सारे ग्रहों के अनुसार, गोचरों के अनुसार और राशि में गुरुओं के परिवर्तन की वजह से दैनिक दिनचर्या में घटित घटनाओं पर आधारित होती हैं। मित्रों, ऐसे में भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपके जीवन में समस्त प्रकार की समस्याओं से किस प्रकार छुटकारा प्राप्त कर सकते हैं। मित्रों, आपको बताएंगे आपके जीवन में कौन सी घटनाएं होने वाली हैं, कौन सी बड़ी खुशखबरी आपके जीवन में प्राप्त होंगी, किस प्रकार से जीवन के समस्त प्रकार की समस्याओं से आप छुटकारा प्राप्त कर सकते हैं, आपके धन के क्षेत्र में किस प्रकार से बढ़ोतरी हो सकती है, धन की देवी माता लक्ष्मी जी किस प्रकार से प्रसन्न होकर जीवन के समस्त प्रकार की समस्याओं से आपको छुटकारा दिलवाने वाली है। मित्रों, कार्य व्यवसाय व्यापार के क्षेत्र में भी आपको किस प्रकार से सफलता की प्राप्ति होंगी, बिजनेस करने वालों को किस प्रकार से लाभ मिल सकता है और कार्य क्षेत्र में आपके पद प्रतिष्ठा में किस प्रकार से बढ़ोतरी हो सकती है। मित्रों, आपको बताएंगे आपका लकी कलर, लकी नंबर कौन सा रहने वाला है तथा आपके जीवन में कौन सी ऐसी घटनाएं हैं जो आपके जीवन को परिवर्तित कर सकती हैं, धन लाभ करवा सकती हैं। मित्रों, आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से। वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सके। तो मित्रों, सबसे पहले तो आपको बता दें कि अगर आप अकेले हैं और एकांत में हैं तभी इस वीडियो को पूरा देखें, अन्यथा आप इस वीडियो को यहीं पर स्किप कर सकते हैं, क्योंकि इस वीडियो में बताई जाने वाली सारी की सारी जानकारियाँ रहस्यमयी और आपके लिए जानना, सुनना और समझना बहुत ही आवश्यक होगा, क्योंकि ये सारी की सारी जानकारियाँ गुप्त रहेंगी। मित्रों, अगर आपके जीवन में किसी भी प्रकार की विघ्न या बाधा आ रही है, धन से जुड़ी आपके जीवन में परेशानियां हैं, आप धन तो कमाते हैं परंतु धन का सही जगह इस्तेमाल न करके गलत चीज़ों में धन चला जाता है या धन नहीं रुकता है, तो ऐसे में आपके जीवन में स्वास्थ्य से जुड़ी, पारिवारिक क्लेश से जुड़ी, आपके जीवन में किसी भी प्रकार की कोई भी समस्याओं से अगर आप परेशान हैं तो आप इस वीडियो को पूरा अकेले में देखें, क्योंकि सारी की सारी गुप्त बातें आपको हम बताने वाले हैं।
मित्रों, सबसे पहले तो आपको बता दें कि सूर्य आपकी राशि के आठवें भाव में गोचर करने वाले हैं। ऐसे में कुंभ राशि वालों के लिए दिन बेहद ही शुभ रहने वाला है। आपके लिए आज का दिन व्यापार के क्षेत्र में आपको बहुत बड़ा मुनाफा की प्राप्ति होगी। व्यापार में किए गए कार्यों से आपको खूब लाभ की प्राप्ति होने वाली है, जिसे देखकर आपका मन प्रसन्न होगा, आपके जीवन में खुशियां दौड़े चले आएंगी। आप सामाजिक और राजनीतिक और तथा धार्मिक कार्यों में सहयोग कर सकोगे। आपको अपने जीवन में स्वास्थ्य को लेकर सतर्क रहने की ज़रूरत रहेगी। मित्रों, अगर आप अविवाहित हैं, विवाह आप करना चाह रहे हैं परंतु विवाह का योग नहीं बन रहा है, परंतु आप काफ़ी मेहनत कर रहे हैं, तो मित्रों ऐसे में ग्रह गोचर की गणना के अनुसार आपके जीवन की परिवर्तनशील घटनाओं के कारण आपका विवाह बहुत ही जल्द सफल होगा। विवाह के मार्ग में आ रही आपकी बाधाएं बहुत जल्द दूर होने वाली हैं। मित्रों, भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से आपको कार्यक्षेत्र में मान सम्मान की प्राप्ति होगी। और अगर आप किसी लड़की को प्रपोज करना चाहते हैं या आप किसी लड़के को प्रपोज करना चाहते हैं तो आप समय आ चुका है, आपका समय उत्तम रहेगा। आपको इस कार्य में सफलता की प्राप्ति होगी और आपका विवाह भी बहुत ही जल्द संभव हो सकेगा। आपको संतान के पक्ष से बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति होगी। संतान का किसी बड़े कॉलेज या बड़े इंस्टीट्यूट में दाखिला संभव हो सकता है। आपको कार्यक्षेत्र में भी काफ़ी अच्छी खुशखबरी की प्राप्ति होगी। आपका माहौल आपके अनुकूल रहने की वजह से आप प्रसन्नता की ओर रहेंगे। किसी पुराने दोस्त से मुलाकात कर सकते हैं। भाग्य का पूरा पूरा सहयोग मिल रहा है और जिस भी जातक का भाग्य सहयोग करता है वह दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करता है। ऐसे में आप वह लकी भाग्यशाली इंसान हैं जिसका भाग्य अभी इस वक्त बहुत ही बेहतरीन साथ दे रहा है, जिनकी वजह से आपका आने वाले समय में धन की वृद्धि होगी, कार्यक्षेत्र में बड़ा मुनाफा भी मिलने वाला है। आप किसी विशेष कार्य के लिए घर से निकल रहे हैं तो आप माता-पिता का आशीर्वाद जरूर ले लें, आपको सफलता की प्राप्ति निश्चित तौर पर होगी। मित्रों, अगर आप किसी जॉब या इंटरव्यू को देने जा रहे हैं तो आज घर से बाहर निकलने से पहले अगर आप काम पर भी जा रहे हैं तो आप ज़रूर सुनिएगा। आप घर से बाहर निकलने से पहले सबसे पहले माता पिता के चरणों को स्पर्श कर लें, उसके बाद आप अपने इष्ट देवता को याद कर लें और सभी देवी देवताओं की जहाँ भी आप मंदिर बना रखे हैं, जिस भी देवी देवताओं की आपने घर में प्रतिमाएं लगा रखी हैं, उन सभी के जा सामने जाकर आप हाथ जोड़कर विनती करके आप प्रार्थना करें और आप अपने कार्य को सिद्ध करने के लिए उनसे विनती करें, आपका कार्य अवश्य पूरी होगा। वहीं अगर आपके घर में गृह कलेश बन रहा है, अगर आपके घर में पारिवारिक माहौल अच्छा नहीं रहता है, तो ऐसे में पारिवारिक माहौल को ठीक करने के लिए आप अपने पूर्वजों से विनती कर सकते हैं। आप अपने पूर्वजों से हाथ जोड़कर उनको मन ही मन याद करके आप उनसे विनती करें कि आपके घर का माहौल बेहतरीन रहेगा। मित्रों, आज के दिन आप किसी धार्मिक स्थान पर बिताओगे, जैसे कि जागरण, कीर्तन, भजन संध्या आदि में। इससे आपके मन को शांति और सुकून की प्राप्ति होगी। आप अपनी वाणी पर नियंत्रण रखें। अगर आप वाणी पर नियंत्रण नहीं रखोगे तो आपका बना बनाया कार्य भी बिगड़ सकता है। आप अपने बच्चों के साथ अच्छे बर्ताव से पेश आने की कोशिश करें। मित्रों, आज के दिन अगर आपका कोई कोर्ट कचहरी से जुड़ा मामला चल रहा है और अगर आप आज के दिन उनका सुनवाई होने वाला है तो वह आपके पक्ष में आता हुआ दिख रहा है और आप इस समय बहुत ही प्रसन्न होंगे। विद्यार्थी वर्ग के जातकों को बताना चाहूँगा कि आपको अपने पढ़ाई पर लगातार फोकस रहने की जरूरत होगी। इस समय आपके मन में भटकाव उत्पन्न हो रहा है, ऐसे में भटकाव को नियंत्रित करके आप पढ़ाई की ओर ज़्यादा ध्यान देंगे तो बेहतर रहेगा। मोबाइल जैसे उपकरणों का प्रयोग कम से कम करने की कोशिश करें। यथासंभव जिस भी कार्य को कर रहे हैं उस पर आप ज़्यादा ध्यान एकत्रित करें। मित्रों, भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा के साथ साथ धन की देवी माता लक्ष्मी जी आप पर मेहरबान रहेंगे, जिनकी वजह से आपको किस्मत का सहयोग भी प्राप्त होगा और किस्मत का सहयोग मिलने की वजह से आपके जीवन की रुकी पड़ी योजनाएं पूरी होंगी। और यदि लंबे समय से आपकी तरक्की रुकी हुई थी तो आज आपको उसको भरपूर लाभ की प्राप्ति होगी। आपको कार्यक्षेत्र में बेहतरीन खुशखबरी की प्राप्ति होगी। बाहर को खाना खाना से बचें। जी हाँ, अगर आप जंक फूड के शौकीन हैं तो आप घर में ही उसे बना लें, अन्यथा बाहर के खानों पर आप परहेज करें, नहीं तो आपकी सेहत बिगड़ सकती है। पेट में गैस जैसी समस्याएं रह सकती हैं। आपको इस समय बाहर के खानों से परहेज रहने की जरूरत होगी। मित्रों, जो लोग नौकरी पेशा वाले हैं, जिन लोगों का नौकरी है और वह चाहते हैं कि उनकी नौकरी में बेहतरीन सफलता मिले, अगर आप नौकरी में प्रमोशन पाना चाहते हैं या धन के क्षेत्र में बढ़ोतरी पाना चाहते हैं तो मित्रों आज के दिन आप अपने बॉस के साथ चिकनी चुपड़ी बातों को करने की कोशिश करें। बॉस और कलीग्स के साथ आप अपने कार्य को बेहतरीन प्रदर्शित करने की कोशिश करें, जिनसे कि आपके बॉस प्रभावित होंगे, आपके कलीग्स प्रभावित होंगे, जिनकी वजह से आपके नौकरी में प्रमोशन हो सकता है, सैलरी में बढ़ोतरी हो सकती है। वहीं नौकरी के क्षेत्र में आपके अधिकारी भी आपके कार्य से प्रसन्न होंगे। व्यापारी वर्ग के लोगों को बताना चाहेंगे कि जो लोग व्यापारी वर्ग के जातक हैं, जिन लोगों का व्यापार व्यवसाय है, उन लोगों को भी बेहतरीन सफलता और अच्छे कामकाज करने के मौके मिलेंगे। आप नए नए क्लाइंट से मिल सकते हैं, अपने बिजनेस का व्यापार कर विस्तार कर सकते हैं, जिनकी वजह से आपकी आमदनी में बढ़ोतरी होगी। आर्थिक स्थितियां आपके पहले से काफ़ी मजबूत होंगी। मित्रों, कुंभ राशि के जातकों को बताना चाहेंगे कि आज के दिन आपको भाग्य का सहयोग मिलने वाला है। व्यापार करने वाले जातकों के लिए आज का दिन विशेष रहने वाला है। आपको कारोबार में कुछ नए बदलाव करने होंगे, जिससे कि भविष्य में आपको बहुत बड़ा फायदा भी प्राप्त होने वाला है। मित्रों, बेरोजगार लोगों को, जो भी इस समय बेरोजगार हैं, नौकरी की तलाश में हैं, उन लोगों को बताना चाहेंगे कि आप नौकरी में जो भी आपको कार्य मिले, आप किसी भी कार्य को करने से पीछे ना हटें। छोटे मोटे सभी कार्य को करने की आप अवश्य कोशिश करें। आपकी कड़ी मेहनत आपको बेहतरीन सफलता दिलवाएंगी। आप किसी शाम को मित्र के साथ मिलने जा सकते हैं और धन प्राप्ति के लिए योजनाओं को बना सकते हैं। आपको परिवार के किसी सदस्य से कोई शुभ समाचार सुनने को मिलेगा, जिससे कि आपका मन और आपका जीवन प्रसन्न रहेगा। कार्य क्षेत्र में भी भरपूर सफलता की प्राप्ति होगी। आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय माँ विंध्यवासिनी। माता रानी आपके समस्त प्रकार की समस्याओं से आपको छुटकारा दिलवाए। आपके कार्य क्षेत्र में काफ़ी बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति हो, इसके लिए मैं भगवान से विनती करूंगा। आज भाग्य का इक्यासी परसेंट आपके पक्ष में रहेगा। गणेश जी को लड्डू का भोग लगा दे। गाय गौ माता को आप हरा चारा और हो सके तो पहली रोटी और गुड़ खिला दें, जिनसे कि आपके सभी बिगड़े कार्य बनेंगे। जय मां विंध्यवासिनी।